अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel trending fashion and vlog. Friends, आज की video में मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त chicken roll with white sauce की रेसिपी लेके आई हूँ। White Sauce की जो video का क्लिप है वो मुझसे थोड़ा सा मिस हो गया है। इसका मेथड जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको बता दूँगी। ये हमने chicken लिया है बोनलेस, इसको इस तरह क्यूब्स में काटा हुआ है। अब इसमें जाएगा पेपरिका पाउडर। आप जितनी भी चीज़ें हैं वो नोट डाउन कर लें। इसमें मैंने एक चम्मच फुल भर के जो है वो पेपरिका पाउडर डाला है। उसके बाद इसमें रेड Chilli flakes जाएंगे, वो भी एक चम्मच है। चीज़ें आप अपनी मर्ज़ी से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। ये मैं नमक डाल रही हूँ इसमें, थोड़ा सा Garam masala डाल रही हूँ इसमें। और इसके बाद जो है वो इसमें थोड़ी सी अजवाइन डालनी है आपने, और स्पाइसीज़ आपको जो भी अच्छे लगते हैं आप इसमें ऐड कर लें। इसमें थोड़ा सा आपने लहसुन को चॉप करके डालना है, हाफ चम्मच। और आपने इसमें एक chicken क्यूब भी डालना है और इसको अच्छे से आपने मिक्स कर देना है और स्टोव के ऊपर रख देना है। इसको इतना पकाना है कि इसका पानी जो है वो अच्छे से ड्राई हो जाए। और ये बहुत ही मज़े के बनते हैं। आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं और आपके गेस्ट को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। अब इसमें आपने ऑयल डालना है और उसके अंदर तकरीबन 2 अदद जो प्याज हैं वो डाल देने हैं। उसका कलर जब चेंज हो जाना है तो आपने उसके अंदर चॉप किए हुए एक चम्मच तकरीबन लहसुन डाल देना है और फिर उसे अच्छे से मिक्स करना है। और आपसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो लोग मेरे चैनल पे नए आते हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। video अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ थम्स अप करें। chicken का पानी जो है ऑलमोस्ट ड्राई होने वाला है। आपने साइड पे इसका जो है वो मसाला भी तैयार करते रहना है। अगर आपके पास टाइम है तो आप बाद में भी मसाला बना सकते हैं। इसके अंदर ग्रीन चिली जाएगी, यानी कि सब्ज़ मिर्चें जाएंगी थोड़ी सी। उसके बाद आपने इसमें रेड मिर्चें डालनी हैं, यानी कि Chilli flakes, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जो हमने chicken का साइड पे मसाला बना के तैयार किया था वो आपने इसके अंदर ऐड करना है। इसको थोड़ा सा भून लेना है। आप अगर चाहें तो जब ये रेडी हो जाए तो आप इसके अंदर चीज़ भी डाल सकते हैं। चीज़ के साथ इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा यमी हो जाता है। जैसा कि रोज़े आ रहे हैं तो आप इसको पहले से बना के तो फ्रीज़ कर सकते हैं। आप इसे अफ्तार में भी जो है एज अ स्नैक्स जो हैं वो बना सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस लगते हैं ये।
कुछ लोगों को White Sauce का फ्लेवर अच्छा नहीं लगता तो वो आप इसको स्किप कर सकते हैं और आप इसके अंदर चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, तो वो भी बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है। और जो चीज़ लवर हैं वो White Sauce के साथ अगर चीज़ ऐड करेंगे तो वो और भी ज़्यादा डिलीशियस लगेगी। इसको बस आपने थोड़ा सा पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना, यानी कि जितना आपको सॉसी अगर आपको पसंद है तो थोड़ा सा सॉसी रख लें, वरना इसका जो White Sauce है थोड़ा सा ड्राई कर लें। और इसको बनाने के बाद आपने ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद आपने इसकी रैपिंग करनी है। और रैपिंग करने में मेरी भाभी ने मेरी हेल्प की थी, उन्होंने सारे रोल की रैपिंग की थी, क्योंकि मेरी भाभी आ रही थी, छोटी भाभी आ रही थी, तो इसलिए मेरी बड़ी भाभी ने मेरी हेल्प करवाई थी। जब ये रेडी होने वाला हो तो आपने इसमें soya sauce डालना है और सिरका डालना है और एक चम्मच जो है आपने इसमें chilli sauce डाल देना है। Chilli sauce का टेस्ट अगर आपको अच्छा नहीं लगता तो इसे स्किप कर दें, क्योंकि ये ऑप्शनल है। हमारे घर उस वक्त गेस्ट आने वाले थे तो मैंने जो है वो बड़ी जल्दी जल्दी से जो है video बनाई थी, इसी वजह से मैं White Sauce की video जो है वो उसका क्लिप जो है वो मुझसे मिस हो गया था। मैं फिर से आपको White Sauce की जो video है वो बना के तो आपके साथ शेयर करूँगी, लेकिन मैं फिर भी इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी सारी डिटेल्स लिख दूँगी, क्योंकि ये काफ़ी इजी है बनाने में, तो आपको जो है ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। ये बैटर हमारा रेडी हो चुका है और इसे हमने ठंडा किया और ये जो है अब इसकी रैपिंग करनी है। रैपिंग आप किसी भी शेप में कर सकते हैं, मुझे इस तरह रोल की शेप अच्छी लगती है तो फिर इस तरह हम बनाई थी। आपने वन बाय वन इसी तरह से इसको रैप करके तो फिर चाहे तो आप फ्रीज़ कर दें, चाहे तो आप फ़ौरन फ्राई कर लें, इसमें कोई इशू नहीं है। आप इसे बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं, तकरीबन 10 से 15 दिन या एक महीना भी फ्रीज़ कर सकते हैं। और आपका जब दिल चाहे या जब भी आपके घर गेस्ट आ जाएं तो आप तभी इसको फ़ौरन फ्रीज़र से निकाल के फ्राई कर सकते हैं। इसकी बाइंडिंग के लिए जो है ये मैदा है, इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के इसको जो है बाइंड कर रहे हैं। इसका लिक्विड तैयार कर लिया था हमने। लेकिन बहुत ही ज़्यादा इजी और डिलीशियस ये रोल बनते हैं। प्लीज़ आप घर में ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक मुझे लाज़मी दीजिएगा कि आपको किस तरह की वीडियोज़ अच्छी लग। अगर आपको किसी भी तरह की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक लाज़मी दीजिएगा और मेरे साथ शेयर करें कि आपको किस तरह की वीडियोस पसंद हैं। आपके कमेंट से बहुत होप मिलती है। प्लीज़ मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहें, प्यार देते रहें।
अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, कामयाब करे, आमीन। और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें, अपना ढेर सारा ख्याल रखें। ये हम फ्राई कर रहे हैं। फ्राई करते वक्त एक बात का ध्यान रखें कि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। जब ये गर्म हो जाए तो आप इसकी फ़्लेम को आपने लो कर देना है ताकि ये जल ना जाए, क्योंकि ये बिल्कुल जो लाइट फ्लेम पे ही रेडी होते हैं। देखिए वन बाय वन करके हमने रेडी कर लिए हैं और आप बताइएगा ज़रूर कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।